फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं भरवा करेला और बहुत ही बढ़िया सा मसालेदार ये करेला बनाएंगे और बिल्कुल भी कड़वा नहीं होता है। तो देखिए, ये मैंने करेले को नमक और हल्दी लगा के दो घंटे के लिए मैंने ढककर रख दिया था। तो ज़्यादा देर के लिए अगर रख देंगे तो भी चलेगा। जितनी ज़्यादा देर के लिए आप इसे करेले को नमक और हल्दी लगा के छोड़ देंगे उतना ही इसका कड़वापन कम हो जाता है। अच्छे से नमक भी थोड़ा ज़्यादा ही लगाना है और हल्दी थोड़ी ही लगा दीजिए, बहुत ज़्यादा नहीं लगानी है। और अभी इसे हमने नमक बहुत ज़्यादा लगाया था तो इसे अभी हमें दो से तीन पानी से अच्छे से धो लेना है। इसका पूरा नमक जाना चाहिए, वरना करेले में नमक ज़्यादा हो जाएगा। तो देखिए, अभी इसे हमें स्टीम करना है। तो स्टीमर अभी मैंने रख दिया है गैस के ऊपर और ये अभी हम ये करेला इसके अंदर रख देते हैं। तो इसकी जो पूंछ है वो मैंने नहीं निकाली है, आपको अगर पसंद ना हो तो आप निकाल सकते हैं। तो बस अभी ये करेला हमें स्टीम करना है। 80 परसेंट ही हम इसे पका लेंगे। तो इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, पूरा नहीं पकाना है। तो मसालों के साथ भी हमें इसे पकाना है। तो सूखा नारियल ले लिया है, मूंगफली है और ये लहसुन ले लिया है। तो अभी हम इसका मसाला बनाएंगे। तो कढ़ाई में मैंने ये मूंगफली डाल दी। मूंगफली को हमें कम आंच पे इसे भून लेना है। पूरा करारा होने तक मूंगफली को हमें भून लेना है। इसे बिल्कुल भी मीडियम फ्लेम या हाई फ्लेम पे इसे भूनना नहीं है, वरना ये अंदर से कच्ची रह जाती है और ऊपर से सिर्फ जल जाती है। तो कम आंच पे चम्मच से चलाते हुए इस मूंगफली को मैंने अभी अच्छे से भून लिया है। अभी हम इसमें ये सूखा नारियल डाल देते हैं। तो इसे मैंने ये कद्दूकस करके लिया था। तो ये सूखा नारियल अभी बहुत ज़्यादा हमें भूनना नहीं है और इस नारियल भी बहुत जल्दी भी भून जाता है। तो बस अभी दो मिनट के लिए मैं इसे अच्छे से भून लेती हूँ। अभी ये मसाला हमें निकाल के पूरा ठंडा करके लेना है। तो ये मूंगफली और ये नारियल मैंने पूरा ठंडा करके ले लिया है और उसके बाद ही हमें अभी इसे मिक्सी जार में डाल के इसको हमें पीस लेना है। तो मसाला गरम जब रहता है, जब मूंगफली और नारियल, तभी आपको पीसना नहीं है, वरना इसका गोला बन जाता है, ऑयल छोड़ने लगता है। तो इसमें अभी थोड़ी सी मैंने इमली भी डाल दी है और ये गरम मसाला ले लिया है आधा चम्मच और दो चम्मच मैंने ये लाल मिर्च ली है। तो ये लाल मिर्च में सारे गरम मसाले, धनिया जीरा पिसा होता है, इसलिए मैंने ज़्यादा ले ली है। और ये धनिया पाउडर भी है, तो नमक भी ले लिया है और थोड़ी हल्दी ले ली है। तो मिर्च पाउडर आपके पास ये नहीं होगी तो आप सिंपल सी मिर्च पाउडर ले सकते हैं और इसमें थोड़ा सा गरम मसाला बढ़ा के डाल दीजिए और धनिया जीरा जो है वो थोड़ा सा बढ़ा के डाल दीजिए, तब भी अच्छा मसाला बनेगा।
तो मेरे पास जो मिर्च पाउडर जो होती है उसमें सारे गरम मसाले पीसे होते हैं और धनिया जीरा भी पीसा होता है। तो इसे अभी हमें मीडियम पीस लेना है, मतलब इसे बहुत ज़्यादा दरदरा भी नहीं रखना है और बहुत इसे बारीक भी नहीं पीसना है। तो देखिए अभी इसे मैंने अच्छे से पीस लिया है। मिक्सी का बटन जो होता है वो बंद चालू करके ही हमें इसे पीस लेना है। तो ये देखिए अभी ये मैंने मसाला पीस लिया। मीडियम प्याज लिया था मैंने बारीक काट के, उसे अभी हमें भून लेना है। तो ऑयल बहुत ज़्यादा नहीं लेना है इसे भूनने के लिए, ये अच्छे से भून जाए इतना ही आपको ऑयल डालना है, बहुत ज़्यादा ऑयल डाल के नहीं इसे भूनना है। तो बस अभी ये प्याज मैंने अच्छा सा भून लिया है और हमने जो मसाला बना के रखा था वो हम इस प्याज में डाल के इसे हमें मिला देना है। अभी गैस की फ्लेम मैंने बंद कर दी है तो कढ़ाई में ये अच्छे से मिल जाएगा, इसलिए मैंने ये मसाला कढ़ाई में डाल के ये प्याज में अच्छे से मिला दिया है। इसे हमें भूनना नहीं है, गैस की फ्लेम मैंने बंद कर दी है, बस ये प्याज में अच्छे से मिला देती हूँ। और इसी में अभी हम ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देते हैं। और मैंने जैसे दिखाया है उस तरीके से ये भरवा करेला आप बना के देखिए, बहुत ही बढ़िया सा करेला बनता है और इसका कड़वापन बिल्कुल भी नहीं रहता है और ये मसाला भी बहुत ही अच्छा सा लगता है। तो देखिए मैंने ये मसाला अच्छे से मिला दिया। अब हम करेला देख लेते हैं। तो करेला देखिए ये मैंने 80% इस, इसको पकाया है, इसे बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। और अभी हम इसे आ, मसाले के साथ भी थोड़ा सा पकाएंगे, इसलिए आपको इसे 80% ही आपको इसको पका लेना है। तो इसके बीज जो है वो मैंने पूरे निकाल दिए हैं और आप देख सकते हैं इसे मैंने बहुत ज़्यादा पकाया नहीं है। देखिए इस तरह से ही हमें इस करेले को पका लेना है। तो बस अभी ये जो बीज होती है वो भी आप डाल सकते हैं मसालों में, पर ये अभी बहुत ज़्यादा सख्त बीज है, पुरानी वाली है, तो ये अभी हम नहीं डालेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फिर कड़क लगती है। अगर सॉफ्ट वाली बीज हो नई वाली, तो वो आप डाल सकते हैं। तो बस अभी मैं इसे नहीं डाल रही हूँ। और हमने जो मसाला भी बना के रखा था वो अभी बन के रेडी है, तो अभी हम करेले में भर देंगे। तो बस अभी ये मसाला मैं करेले में भर देती हूँ और अच्छे से प्रेस करके हमें इस मसाले को भरना है, वरना अगर हम ऊपर ऊपर से ही मसाला भरते हैं तब ये हम जब करेले को फ्राई करेंगे तभी ये मसाला पूरा ऑयल में आ जाता है। तो बस अभी देखिए इस तरह से मैंने पूरा करेला भर दिया है और अच्छे से मैंने दबा के इसको, इस मसाले को भर दिया है ताकि ये मसाला ऑयल में ना आए। तो बस अब ये दूसरा करेला भी मैं आपको भर के दिखाती हूँ। और आपको जो भी करेला मिले, मतलब छोटा बड़ा, उससे भी आप ये भरवा करेला बना सकते हैं। मैंने जो करेले लिए हैं वो मीडियम साइज़ वाले लिए हैं।
और हम जब इसे हल्दी और नमक लगा के इसको रखते हैं तभी भी इसका कड़वापन कम हो जाता है। और हम जब इसे स्टीम करते हैं तो स्टीम करके जो करेले बना मतलब बना, बनाते हैं तब भी इसका कड़वापन कम हो जाता है। तो आप इसे बना के देखिए। सीधा जब हम हल्दी और नमक लगा के इसको सीधा हम जब पकाते हैं तब इसमें बहुत ज़्यादा कड़वापन होता है। तो देखिए ऑयल मैंने थोड़ा ज़्यादा ही ले लिया है क्योंकि अभी हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है और थोड़ा सा पकाना भी है। तो बस अभी ऑयल थोड़ा मैंने ज़्यादा लिया, थोड़ा सा ऑयल गरम करके लिया है। अभी हम ये करेला इसमें रख देते हैं और बहुत ही बढ़िया सा करेला बनेगा, मसालेदार टेस्टी करेला बनेगा। तो बस अलग-अलग मतलब बहुत लोग अलग-अलग तरीके से बनाते हैं, तो मैंने अपना तरीका आपको दिखाया है। और गैस की फ्लेम अभी मैंने कम रखी है, कम आंच पे ढक्कन लगा के इसे हमें अभी रख देना है। तो ये धीरे-धीरे अच्छे से पक जाएगा। और बस अभी इसे तो ये देखिए पीछे की तरफ अभी ये भून चुका है, तो अभी इसे हमें थोड़ा सा पलट के भी भूनना है। तो इसी तरह से उलट पुलट करके ही हमें इसे फ्राई करना है। तो देखिए अभी ये आ, हमने जो मसाला बनाया था उसमें ये मसाला बच चुका है। तो अभी ये आधा ये मैंने करेला फ्राई करके लिया, उसके बाद मैंने ये मसाला डाल दिया है। तो पहले से ही ये मसाला नहीं डालना है वरना ये जल जाता है ऑयल में। तो इसे आधा पकने के बाद ही करेले में ये मसाला डाल के फिर इसे भून लीजिए। तो देखिए ये मसाला मैंने आ, मतलब डाला था तो ये भी कुरकुरा अच्छे से हो चुका है और करेला भी मैंने पूरा फ्राई करके लिया, इसे पलट के भी मैंने फ्राई करके लिया है और अब ये करेला बन के रेडी हो चुका है। तो देखिए इस तरह से ये हमारा करेला बना है और अंदर का जो मसाला है वो भी आप देख सकते हैं, ये अंदर ही है, ये ऑयल में नहीं आया है, इसीलिए आपको ये मसाला अच्छे से दबा के इसमें भरना है। तो कम आंच पे ही इसे मैंने भून लिया है इस करेले को। तो देखिए मैंने अभी ये प्लेट में निकाल लिया है और ये मसाला आप देखेंगे तो ये मसाला भी बहुत ही टेस्टी लगता है और जो ऑयल में जो हमने मसाला ऊपर से जो डाला था वो भी बहुत ही अच्छा कुरकुरा मसाला बनता है। तो इस भरवा करेले को बना के देखिए और ये रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।